Good morning seventh class students. देखिए बेटा, हम आपका चैप्टर पढ़ रहे थे, पापा खो गए, जिसके लेखक थे विजय तेंदुलकर। हम इसमें पेड़ और लेटर बॉक्स और खंबा तीनों की वार्तालाप ये एक एकांकी रूप में है, मराठी एकांकी है तुम्हारे। इनका वार्तालाप पढ़ रहे थे। तो हमने इनमें पढ़ लिया था कि लेटर बॉक्स जो है वो अपने पेट के अंदर से ही, अपने अंदर से ही चिट्ठियाँ निकाल निकाल के पढ़ लेता है, क्योंकि वो अकेला बोरियत महसूस करता है, एक जगह खड़ा नहीं रह सकता पूरे दिन और रात, इसलिए वो कह रहा है कि मैं ये चिट्ठियाँ निकाल के अपना मन बहलाता हूँ। अब देखिए, पेड़ कह रहा है कोई आ रहा लगता है। जब पेड़ और लेटर बॉक्स की आपस में वार्तालाप चल रही थी तो पेड़ कह रहा है कोई आ रहा लगता है। सब चुप हो जाते हैं। पोस्टर पर बनी नाचने वाली का संतुलन फिर से बिगड़ता है। क्यों बिगड़ रहा था उसका बार बार संतुलन? क्योंकि हवा के जो तेज़ झोंके थे उससे पोस्टर टेढ़ा मेढ़ा हो रहा था, इसलिए नाचने वाली कभी टेढ़ी तो कभी मेढ़ी हो रही थी। फिर पहले की तरह स्थिर और स्तब्ध हो जाता है। तेज हवा की भनभनाहट, भिखारी जैसा एक आदमी आता है। देखो बिल्कुल फिर चुपचाप हो जाता है, सब थे वहाँ की वहाँ आ जाते हैं पहले की पोजीशन में। और तेज हवा की जो भनभनाहट है उसमें एक भिखारी जैसा आदमी आता है। उसके कंधे पे सोई हुई एक लड़की है। उसके कंधे पे क्या है, एक सोई हुई लड़की है जो भिखारी जैसा लग रहा है। अब आदमी, जो आदमी आ रहा है उसके बारे में कह रहा है, वो आदमी कह रहा है मैं बच्चे उठाने वाला हूँ। आदमी क्या कह रहा है कि मैं बच्चा उठाने वाला हूँ, बच्चों को उठाता हूँ, दूसरा कोई काम करने की मेरी इच्छा नहीं होती। अर्थात वो बच्चे ही उठाता है और कोई दूसरा काम नहीं करता। अभी थोड़ी देर पहले एक घर से यह लड़की उठाई है मैंने, वो उन्हें बता रहा है कि देखो अभी थोड़ी देर पहले ये लड़की उठा के लाया हूँ, गहरी नींद सो रही है, नींदों में से बच्चों को उठा लाया देख। तो कह रहा है कि अभी ये गहरी नींद में सो रही है, अब तक उठी नहीं है। कह रहा है यहाँ मैं यहाँ तक आ गया हूँ लेकिन ये उठे उठी नहीं है, उठेगी भी नहीं। मैंने इसे थोड़ी बेहोशी की दवा जो दी है। देखो कितना नालायक आदमी है, बच्चों को उठाता है और सो, सोते समय, और फिर उसे थोड़ी बेहोशी की दवा दे देता है और उसे दूर ले जाता है। अब मुझे भूख लगी है, भूख। अब वो आदमी कह रहा है अब मुझे क्या लग गई भूख, दिन भर कुछ खाने का वक्त ही नहीं मिला। बच्चों को ढूंढते ढूंढते सोच रहा है कि मैंने तो कुछ खाने का वक्त ही नहीं मिला। पेट में जैसे चूहे दौड़ रहे हैं। पेट में चूहे दौड़ना होता है जोर की भूख लगना।
पेट में चूहे दौड़ रहे हैं का अर्थ क्या होता है बेटा? बहुत तेज भूख लगना। तो कह रहा है मुझे बहुत तेज भूख लग रही है, तो ऐसा किया जाए इसे यहीं लेटाकर अपने जरा कुछ खाने की तलाश करूं। तलाशना, खोजना। तलाशना क्या होता है? खोजना। सो कह रहा है कि मैं इस बच्ची को यहीं लिटाऊं और कुछ खाने पीने की बंदोबस्त करूं, कुछ मिल जाए। कह रहा है कुछ खाने को ही मिल जाए, इतनी रात गए यहाँ इस वक्त। वो कह रहा है लेकिन इतनी रात गए यहाँ इस वक्त का आना मुमकिन नहीं है, कौन देगा मुझे खाने के लिए। मुमकिन का अर्थ होता है संभव। मुमकिन क्या होता है? संभव। तो कह रहा है कि इस वक्त तो कुछ भी, अब किसी का आना यहाँ संभव नहीं है। देखो ये देखो बेटा पिक्चर्स देखिए आप लोग, ये आदमी है, ये कंधे पे इसी लड़की को उठा रखा है जो नींदों में सोई हुई है। ये दीवार के ऊपर ये नाचती हुई लड़की का पोस्टर है, ये इधर लेटर बॉक्स है, ये एक पेड़ बना हुआ है और ये एक आदमी क्या है, खंबा बना हुआ है। ये सारी पिक्चर्स आपको दिखाई जा रही हैं। देखो पेड़ की ओट में लड़की को डाल देता है आदमी जो है, उस लड़की को पेड़ की ओट में डाल देता है, उस पर अपना कोट फैला देता है कि कोई देख, देखे नहीं। ओट का अर्थ क्या होता है? आड़। ओट का अर्थ होता है आड़ में तो सुला देता है उसको कि जिससे कोई देखे नहीं, और उस पर क्या डाल देता है? कोट डाल देता है। और इधर उधर जरा चौकस होकर देखता रहता है, चौकन्ना होके। जैसे चोर तो था ही, चोरी किया हुआ आदमी चौकन्ना रहता है, तो वो भी इधर उधर चौकन्ना हुआ देख रहा था। फिर एक एक कदम सावधानी से रखता हुआ निकल जाता है। फिर वो धीरे धीरे करके एक एक कदम को आगे बढ़ाता हुआ निकल जाता है। खंबा पेड़ से, अब देखो खंबा कह रहा है पेड़ से आवाज़ आती है ना, पेड़ राजा दाल में कुछ काला नजर आ रहा है। देखो वो उसे कह रहा है कि पेड़ राजा मुझे तो ये आदमी है ना जो कुछ नियत में सही नहीं लग रहा है। दाल में काला नजर आना, दाल में कुछ काला नजर आना, कुछ गड़बड़ दिखाई देना। क्या अर्थ होता है? कुछ गड़बड़ दिखाई देना। तो खंबा कह रहा है पेड़ से कि मुझे तो पेड़ राजा कुछ गड़बड़ दिखाई दे रही है। पेड़ वह जरूर बहुत बुरा आदमी है, कह रहा है कि यह बहुत ही बुरा आदमी लगता है और यह लड़की तो छोटी सी है। वो कह रहा है जो इसके पास लड़की है ये तो बिल्कुल छोटी सी है, ये आदमी मुझे बुरा लग रहा है। लेटर बॉक्स वह उसे कहीं से उठाकर लाया है। अब लेटर बॉक्स कह रहा है हाँ मुझे भी यही लग रहा है ये इस बच्ची को कहाँ से उठा के लाया है, मैंने सुना है। कह रहा है मैंने सुन लिया ये उठा के लाया है। पेड़ कोए को जगाते हुए, पेड़ कोए को जगा रहा है। पेड़ हिलने लगा तो कोया कोआ जो उस पर सो रहा था वो जागने लगा।
ए, ऐसी आवाज़ होने लगी, कोए जागने, अर्थात पेड़ जब हिलता है तो सनसनाती हवा की सी आवाज़ आती है, ऐसा करता है कि कोए जागने, जाग, उसे जगा रहा है कि कोए जाग। कौवा, दिन हो गया। जैसे ही पेड़ ने कोए को जगाना शुरू किया तो दिन उगने पे जगाता है, आज रात को ही जगा रहा है तो कह रहा है दिन हो गया क्या? पेड़ नहीं, दिन नहीं हुआ। पर एक दुष्ट आदमी कह रहा है कि अभी नहीं हुआ है, दिन नहीं निकला है, लेकिन एक दुष्ट आदमी जो है, दुष्ट कौन होता है? दुष्ट का अर्थ है बुरा आदमी। एक छोटी सी लड़की को कहीं से उठाकर ले आया है, कह रहा चुप, वो आदमी इस वक्त यहाँ नहीं है। वो कह रहा है कि धीरे चुप हो जाए, वो आदमी अभी यहाँ नहीं है। वो लड़की उठ जाएगी तो चिल्लाएगी। कह रहा है वो लड़की को लिटा के गया है, अगर ये उठ गई तो चिल्लाएगी। कौवा आलस से उठते हुए, कोए को आलस आ रहे हैं तो वो आलस से उठते हुए आंखों पर एक चुल्लू पानी डालकर अभी आया और आ जाता है। किसके पास? पेड़ के पास कह, कह के कि भाई मैं अभी आ रहा हूँ। तो वो एक पानी अपनी आँखों को धोकर और वहाँ आ जाता है पेड़ के पास। अब देखो खंबा भयंकर, बहुत ही भयंकर, आश्चर्य कर रहा है कि भयंकर, बहुत ही भयंकर। पेड़ झुककर लड़की की ओर देखता है, देखकर पेड़ ने हवा के साथ झुका और उस लड़की को देखकर, बच्ची बहुत प्यारी है, कौन जाने किसकी है। वो कह रहा है बच्ची तो बहुत प्यारी है, कौन जाने किसकी है। लेटर बॉक्स मुड़कर देखते हुए, लेटर बॉक्स मुड़ के देख रहा है, नास पीटे ने कोई सोई हुई को उठा लिया कहीं से। कह रहा है नास पीटे अर्थात नालायक, एक प्रकार की ये क्या है, गाली होती है। नास पीटे एक प्रकार की गाली है। तो कह रहा है इस सोई हुई बच्ची को उठा लाया कहीं से। चील जैसे चूहा उठा लेती है, जैसे चील उड़ते उड़ते ही चूहे को उठा लेती है, वैसे ही ये भी किसी सोई हुई बच्ची को उठा लाया। खंबा, मैं भी देखना चाहता हूँ उसे, पर मुझसे झुका ही नहीं जाता। अब कम खंबा क्या है, झुक नहीं सकता, तो कह रहा है देखना तो मैं भी चाहता हूँ उस बच्ची को, लेकिन मुझसे झुका नहीं जाता। लाल ताऊ, लाल ताऊ कौन है? लेटर बॉक्स। अभी अभी भी सो रही है क्या वो? खंबा पूछ रहा है कि लाल ताऊ क्या अभी भी सो रही है बच्ची? खंबा लेटर बॉक्स कह रहा है हाँ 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 खंबे महाराज, वो कह रहा है हाँ खंबे महाराज अभी भी सो रही है। कौवा आकर कौन उठा लाया, किसे, बोलो। अब उसे नींदों में था, उसे स्पष्ट समझ में नहीं आया, तो कह रहा है अब बोलो कौन उठा के लाया और किसको उठा के लाया। पेड़, अरे इस छोटी लड़की को एक दुष्ट आदमी उठा लाया, एक नालायक बुरा आदमी जो है इस लड़की को उठा लाया। कौवा देखकर, अच्छा यह लड़की, अचंभा करते हुए कि अच्छा यह लड़की, और वह दुष्ट आदमी कहाँ है? कह रहा वो उठा के लाने वाला गंदा आदमी कहाँ है, इसे उठाकर लाने वाला। खंबा, वह जरा गया है खाने की तलाश में। खंबा उसे बता रहा है कि वो खाने पीने की तलाश में गया है, भूख लगी थी उसे। क्या कह रहा है, उसे भूख लगी थी।
लेटर बॉक्स थोड़ी ही देर में आ जाएगा नास पीटा। फिर गाली सी दे रहा है उसे कि थोड़ी देर में ही आ जाएगा नास पीटा। और यह खिलौने सी बच्ची, गला रुंध जाता है। गला रुंध जाना भावावेश में मुँह से आवाज़ ना निकलना। गला रुंधना अर्थात ग्लानि से गला रुक जाना, दुख से गला रुक गला रुक जाना। तो ऐसा उसका गला सा रुक गया। नहीं नहीं, ऐसी कल्पना भी नहीं की जा सकती। वो कह रहा है इसे उठा ले जाएगा। नहीं नहीं, ऐसी तो कल्पना भी नहीं की जा सकती। कौन जाने क्या होगा इस बच्ची का। कह रहा उठा ले जाएगा, पता नहीं क्या करे इस बच्ची का, कहीं बेचे किसी और को देख, क्या पता ऐसे लोगों का। कौवा कह रहा है हाँ सच, आजकल कुछ दुष्ट लोग बच्चों को उठा लेते हैं, उठा ले जाते हैं। मैं तो घूमता रहता हूँ। कौवा कह रहा है मैं तो इधर उधर घूमता रहता हूँ, तुम तो एक जगह स्थिर रहते हो। तो मैं देखता हूँ कि आजकल दुष्ट लोग जो है वो बच्चों को उठा ले जाते हैं। ऐसा होता देखा है। कह रहा है मैंने ऐसा होता देखा है। पेड़, मैं बताऊं, अपन यह काम नहीं होने देंगे। अब देखो पेड़ कह रहा है कि नहीं, अपने ये अपन लोग ये काम नहीं होने देंगे। लेटर बॉक्स पर मैं कहता हूँ ये होगा कैसे, कैसे रोकोगे तुम इस काम को नहीं होने से, ये तो ले जाएगा और तुम क्या कर लोगे। खंबा, होगा कैसे मतलब, कह रहा है कैसे नहीं होगा, क्या होता है ये होगा कैसे मतलब। उस दुष्ट को मज़े से इसी बच्ची को उठा ले जाने दे। तो कह रहा है कि उस दुष्ट को इस बच्ची को आराम से उठा ले जाने दे। कौवा, वह दुष्ट है कौन, पहले उसे नज़र तो आने दीजिए। वो कह रहा है कि ये जो दुष्ट है, नालायक ये आदमी, ये है कौन, इसे आने तो दीजिए, एक बार देखें तो सही। लेटर बॉक्स, मैंने देखा है नासपीटे को। फिर वह उसे एक गाली के तौर पे बोल रहा है कि मैंने देखा है उस नासपीटे को, अच्छी तरह करीब से देखा है, नज़दीक से देखा है। करीब से देखना, नज़दीक से देखना। तो कह रहा है मैंने उसे नज़दीक से देखा है, बहुत ही दुष्ट लगा मुझे तो। कह रहा है मुझे तो बहुत ही गंदा आदमी लग रहा था वो, कैसी नज़र थी उसकी, अर्थात उसकी जो देखने की, जो आंखों से वो देख रहा था वो दृष्टि भी उसकी कैसी थी। घड़ी भर को तो मुझे लगा कहीं यह मुझे ही न उठा ले जाए। लेटर बॉक्स कह रहा है थोड़ी देर के लिए तो मुझे भी ऐसा ही लगा कि ये कहीं मुझे ही ना उठा ले जाए। कौवा, ताऊ आपको, कह रहा है लेटर बॉक्स से कह रहा है ताऊ आपको, आपको कैसे उठाएगा। खो खो करके हंसने लगता है, कौवा खो खो करके हंसता है। छोटी लड़की अब तक कुछ जाग चुकी थी। देखो उसे बेहोश कर गया था, लेकिन अब वह टाइम काफ़ी हो गया था तो थोड़ी थोड़ी जाग चुकी थी। अध खुल अध खुली आंखों के सामने देखती थी। अध खुली आंखें कैसी होती हैं? आधी खुली हुई आंखों के से वो सामने देखती है। पेड़, खंबा, लेटर बॉक्स और कौवा एक दूसरे से बातें कर रहे हैं। वो देख रही है कि ये तीनों चारों आपस में क्या कर रहे हैं, बातें कर रहे हैं। लेटर बॉक्स, इतना मुंह फाड़ कर हंसने की क्या बात है? कौवे को डांट रहा है कि इतना मुंह फाड़ के क्यों हंस रहा है, इसमें कौन सी बड़ी बात कह दी। खंबा, उसकी एक गंदी नज़र यहाँ से मुझे भी खूब अच्छी तरह दिखाई दे रही थी। खंबा कह रहा है कि जो उस आदमी की गंदी नज़र थी ना उस बच्ची पे, वो तो मुझे भी काफ़ी दिखाई दे रही थी यहाँ से। पेड़, छोटे बच्चों को उठाने से ज़्यादा बुरा काम और क्या हो सकता है। देखो पेड़ कह रहा है कि छोटे बच्चों को जो नालायक इंसान नास पीटे ये उठा रहे हैं, गाली दे रहे हैं, कि इससे बुरा काम तो हो ही क्या सकता है। लड़की उठकर बैठ जाती है। अब वो लड़की जिसे वो आदमी, दुष्ट आदमी सुला के गया था, वो उठकर बैठ जाती है। स्वप्न देखने जैसी भाव मुद्रा, जैसे वो स्वप्न देख रही हो ऐसी भाव मुद्रा में, ऐसे उसके मुख की जो मुद्राएं थी वो दिख रही थी। लेटर बॉक्स, कैसा मन होता है नासपीटों का, कह रहा है ऐसे बच्चों को उठाने का कैसा मन करता है इन नासपीटों नालायकों का, उनका वही जाने। कह रहे हैं उनके मन का वही जाने, वो ऐसा काम कैसे कर लेते हैं, उनका वही जाने। कौवा, ताऊ एक जगह बैठे रहकर ये कैसे जान सकोगे? कौवा कह रहा है ताऊ जी एक जगह ही बैठे बैठे ये सब नहीं जान पाओगे, उसके लिए तो मेरी जगह मेरी तरह रोज चारों दिशाओं में गश्त लगानी पड़ेगी। वो कह रहा है गश्त लगाना, घूमना, गश्त लगाना का अर्थ होता है घूमना। कह रहा है कि मुझे मेरी तरह तुम्हें भी चारों तरफ घूमना फिरना पड़ेगा, तब जान पाओगे ये सब। कह रहे हैं कि तब तुम लोगों को भी ये सब पता चलेगा। पेड़, काफ़ी समझदार है तू, कौवे से कह रहा है अरे तू तो बहुत समझदार है, अरे यह हम हमसे कैसे हो सकेगा। कह रहा है लेकिन हमसे कैसे हो सकेगा, हम कैसे चारों दिशाओं में घूम सकते हैं, हम तो एक जगह ही रह सकते हैं। लड़की स्वप्न देखती हुई सी खड़ी है। अब वो खड़ी हो जाती है जैसे वैसे, देखो अर्ध चेतन अवस्था में है वो अभी भी, क्योंकि उसे वो दवाई पिलाई गई थी इसलिए वो बिल्कुल नींद से नहीं उठी है। लड़की, आ, क्या ये सब बोल रहे हैं? देखो ऐसे ये चीज़ें जो हैं वो बोलती नहीं है, निर्जीव चीज़ें बातें नहीं करती हैं, बोलती नहीं है, लेकिन वो उनको देख के करी ये सब बोल रहे हैं। लेटर बॉक्स, बिजली का खंबा, यह पेड़ और कौवा। कौवा सबको इशारा करता है, तभी एकदम चुप, कौवा सबको अलर्ट कर देता है, सब एकदम चुप हो गए, स्तब्ध हो जाते हैं, बिल्कुल शांत खड़े हो जाते हैं। लड़की इन सब के पास जाकर खड़ी हो जाती है, इन चारों के पास लड़की जाकर खड़ी हो जाती है, अच्छी तरह सबको देखती है, पर सभी निर्जीव लगते हैं। सभी क्या हैं, निर्जीव ही हैं वो, एक कौवे को छोड़ के। लड़की, ये तो ठीक लग रहे हैं, फिर मुझे जो दिखाई दिया वह सपना था या कुछ और। कह रहा है कि ये सब तो ठीक दिख रहे हैं, लेकिन मुझे जो दिखाई दिया वो सपना था या कुछ और। फिर गौर से देखती है सभी निस्तब्ध। कौन बोल रहा था? कह रहा है, लड़की सोच रही है बोल कौन रहा था, ये तो चुप है। कौन गप्पे मार रहा था? सब चुप। कौन बातें कर रहा था? मुझे डर लग रहा है, मैं कहाँ हूँ। कह रही है कि मुझे तो बहुत डर लग डर लग रहा है, मैं कहाँ हूँ।
ये बेटा आज के लिए आपका यहाँ तक ही है। जितने भी शब्दार्थ आए हैं, वो शब्दार्थ कर लेना अपने साथ साथ और चैप्टर को रीड करना। धन्यवाद।